साथियों नमस्कार। virtual school me Vidyarthi को ऐड करने के बाद बहुत से दोस्तों के असेसमेंट कॉर्नर में November maah ka assessment चूज़ करते ही विद्यार्थी का नाम दिखाई देना बंद हो जाता है, किंतु December ka assessment चूज़ करते हैं तो वह छात्र नज़र आ रहा है। तो ऐसी अवस्था में हमें क्या करना है, चलो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। सबसे पहले आप Cgschool portal पर लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद शिक्षक में चले जाएंगे। उसके बाद साथियों हम लेफ्ट साइड के इस थ्री लाइन को प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद शिक्षक के कार्य, उसके बाद हम चले जाएंगे साथियों virtual school. अब यहाँ देखिए साथियों, कुल 48 विद्यार्थी नज़र आ रहा है। अब इस 48 विद्यार्थियों में कुछ को तो मैंने virtual school में जोड़ के रखे हुए हैं और कुछ पुराने ग्रुप के हैं। जो वर्चुअल ग्रुप में हैं वे विद्यार्थी तो मुझे असेसमेंट कॉर्नर पर नज़र आ रहे हैं, किंतु कुछ विद्यार्थी नज़र नहीं आ रहे हैं। तो ऐसी अवस्था में चलो दोस्तों अब हम चले जाते हैं असेसमेंट कॉर्नर में। असेसमेंट कॉर्नर में जाकर देखते हैं कितने विद्यार्थी हैं वहाँ। देखते हैं साथियों, ये देखिए कक्षा तीसरी का मैं चयन कर लेता हूँ। कक्षा तीसरी में देखिए December maah में कुल 10 विद्यार्थी नज़र आ रहे हैं। अब हम November maah चूज़ करके देखते हैं। ये देखिए November maah में जैसे ही हम गए तो हम यहाँ से सबसे पहले कक्षा का चयन कर लेते हैं। देख लीजिए कक्षा तीसरी में November maah में एक विद्यार्थी यहाँ नज़र आ रहा है, जबकि December maah में 10 विद्यार्थी नज़र आ रहा था। तब हम क्या करेंगे साथियों, ऐसी अवस्था में हमें सबसे पहले इन विद्यार्थियों को कहाँ जोड़ना पड़ेगा, ऑनलाइन क्लास वाले कॉर्नर में। जब तक हम इन विद्यार्थियों को ऑनलाइन वाले कॉर्नर में नहीं जोड़ेंगे हम November ka assessment नहीं कर सकते हैं। जैसे virtual school में जोड़ने के बाद ही हम December ka assessment कर सकते हैं, वैसे ही November में असेसमेंट देने के लिए हमें इन्हें ऑनलाइन वाले कॉर्नर में जोड़ना पड़ेगा। तो ऑनलाइन वाला कॉर्नर कहाँ पर है शायद आप जानते होंगे, फिर भी मैं एक बार और बता देता हूँ। वह है साथियों फर्स्ट पेज में। तो फर्स्ट पेज में आप चले जाते हैं, इसके लिए हमें बैक जाना पड़ेगा। ये देखिए साथियों, यह है पहला पेज। हम इस प्रथम पेज पर देखिए यहाँ लिखा है ऑनलाइन असेसमेंट के लिए विद्यार्थी का विवरण। इसको पहले तो प्रेस करेंगे, उसके बाद यहाँ पर उस विद्यार्थी का मोबाइल नंबर सर्च कर देंगे जिसको November ke Assessment के लिए जोड़ना है। तो मैं एक विद्यार्थी का चयन कर लेता हूँ, यहाँ से उसका मोबाइल नंबर पहले सर्च करूँगा।
ये देखिए साथियों, मैं पहले सर्च कर रहा हूँ इस विद्यार्थी को। ये देखिए नरगिस मारखंडे, और यह है बालिका। बालिका में डाल देता हूँ, कक्षा का चयन कर देता हूँ, इसका कक्षा है तीसरी, और यहाँ से जोड़े बटन को प्रेस कर देता हूँ। जैसे ही जोड़े बटन को प्रेस किया हूँ साथियों, यह विद्यार्थी ऑनलाइन क्लास के लिए जुड़ गई है। अब इसका मैं ऑनलाइन असेसमेंट कर सकता हूँ। तो यहाँ से हम ढूंढ सकते हैं वह नरगिस कहाँ पर है। अभी अभी हमने जोड़े हैं। ये देखिए साथियों, नरगिस, अभी अभी इसका हमने ऑनलाइन क्लास के लिए रजिस्ट्रेशन किए हैं। अब देखते हैं असेसमेंट वाले कॉर्नर में यह विद्यार्थी नज़र आ रहा है या नहीं। तो हम कहाँ चले जाएंगे साथियों, लेफ्ट साइड के इस थ्री लाइन में, फिर शिक्षक के कार्य, उसके बाद विद्यार्थी का असेसमेंट। अब यहाँ पर हम माह को पहले बदल देते हैं, November कर देते हैं, और यहाँ पर कक्षा तीसरी का चयन कर लेते हैं, क्लास थ्री। अब जैसे ही सर्च करते हैं साथियों, ये देखिए नरगिस का नाम यहाँ पर शो होने लगा। इससे पहले यहाँ पर सिर्फ तामेश्वरी ही नज़र आ रही थी, अब नरगिस भी आ गई है। तो साथियों, अगर आपको November ka assessment करना है तो सबसे पहले विद्यार्थी को ऑनलाइन वाले कॉर्नर में जोड़ना पड़ेगा, तभी हम November ka assessment दे सकते हैं। और December ka assessment के लिए virtual schools में जोड़ना आवश्यक है। तो साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, क्योंकि मैं इसी तरह के ही महत्वपूर्ण वीडियो इस चैनल पर प्रेषित करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।